नमस्कार दोस्तों, Job Alert चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो कृपया करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि आपके एक शेयर से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। आप अब आप चलते हैं जो कि इंडियन नेवी की तरफ से बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी खुली हुई है, जो कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। एसएससी IT officer की वो पोस्टें खुली थी, जिसके बारे में मैं ये सारी की सारी डिटेल आपको पहले भी बता चुका हूँ। बट फॉर्म ओपन हो चुके थे, बट अप्लाई होना लिंक एक्टिव नहीं हुआ था। बट अब अप्लाई करने का लिंक एक्टिव हो चुका है, वो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं लिंक। कोई भी कैंडिडेट वीडियो स्किप ना करे। ये देख सकते हो इंडियन नेवी भारतीय नौसेना की तरफ से Indian Navy executive IT branch SSC officer की रिक्रूटमेंट, जो कि जुलाई 2021-22 का कोर्स है, उसके अप्लाई करने के फॉर्म एक्टिव हो चुके हैं। सत्ताईस फरवरी जनवरी से शुरुआत है जी। दस फरवरी इसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की, दस फरवरी लास्ट डेट है। इसकी फ़ीस कोई भी फीस नहीं है, ठीक है जी। ये जरूर ध्यान दीजिएगा। कोर्स आपका जुलाई से स्टार्ट होने वाला है और पचास पोस्टें इसमें, सिर्फ पचास पोस्टें हैं जी, ठीक है जी। और executive branch SSC tenth IT officer की ये पोस्ट है। आपका जन्म उन्नीस सौ दो सात उन्नीस सौ सतानवे से लेके एक एक दो हज़ार तीन के बीच में हुआ होना चाहिए, तो आप इन पचास पोस्टों के लिए एलिजिबल हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। बीई या बी टेक कंप्यूटर में साइंस में होनी चाहिए या आईटी में होनी चाहिए, और कम से कम साठ मार्क्स आपके होने ज़रूरी हैं। और एमएससी या एमटेक आपकी कंप्यूटर साइंस या आईटी में होनी ज़रूरी है, और एमसीए भी होनी ज़रूरी है। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, आपके एज इसके बिटवीन मिलती है, यानी कि अट्ठारह से लेके करीबन करीबन इक्कीस साल के बीच में एज है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर आपने अपना स्टेट भरना है, किस पोस्ट के रिगार्डिंग आप अप्लाई कर रहे हो तो उस पोस्ट का नाम आपने फिलअप करना है, ठीक है जी। जैसे मान लीजिए मैं सपोज आपको एक डेमो के तौर पर छोटा सा बताने जा रहा हूँ भी आपने इस तरह अप्लाई करना है। ये सारे का सारा आपको एक सैंपल के तौर पर बता रहा हूँ जी। यहाँ पर जैसे आपने कर लिया, उसके बाद ये गलत हो गया। जैसे आप नेम भर दोगे पूरे का पूरा, और उसके बाद आपको सारे का सारा एक आधार कार्ड से लिंक रजिस्ट्रेशन करने को बताएगा, मेल आईडी से करेगा, वो आपने पूरी की पूरी रजिस्ट्रेशन कर देना है। ये देख सकते हो यहाँ पर आधार कार्ड के थ्रू भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, विदाउट आधार कार्ड के एक अपनी दसवीं वोटर कार्ड या ड्राइवरी लाइसेंस या पैन कार्ड के थ्रू भी अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है। ये रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको मिल गया है। और ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा, Indian Navy execute IT branch SSC officer की है जी post, SSC executive branch SSC IT officer की ये पोस्ट है जी।
क्योंकि नेवी की पोस्टें और भी खुली हुई हैं, कहीं पर आप रजिस्ट्रेशन करते करते किसी और पोस्ट के लिए अप्लाई मत कर देना, ठीक है। ये जरूर देख देख लीजिएगा, आप एसएससी एग्जीक्यूटिव ब्रांच के लिए अप्लाई कर रहे हो तो अगर आपका ये क्राइटेरिया है, ये आपकी एज इसके बिटवीन है तो ठीक है जी। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत बढ़िया रही है और आपके लिंक एक्टिव हो चुके हैं। जल्द से जल्द अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई जल्द से जल्द कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह की और भी वीडियो चाहते हो तो कृपया करके हमारे चैनल पर नए हो तो कृपया करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लीजिए, ताकि हम आपके लिए आठवीं से लेके graduation, PhD, post graduation, PhD तक के सभी के सभी जो भी पोस्टें खुलती हैं, जॉब खुलती हैं, सारी की सारी नोटिफिकेशन आपके लिए लेके आते हैं। इसी तरह हमारे चैनल पर हमारे साथ बने रहिएगा। अगर चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए, हमारा सहयोग कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो, ऐसी हम कामना करते हैं। Thank you very much.